हेलो फ्रेंड्स, इस सीरीज में हम बात करेंगे प्रेग्नेंसी में इचिंग के बारे में। क्या रीजंस होते हैं, क्या ये हार्मफुल हो सकती है बेबी मदर को या हार्मफुल हार्मलेस है, कैसे डिफ्रेंशिएट करें, अगर हार्मफुल है तो क्या इश्यूज हो सकते हैं बेबी एंड मदर को, एंड ट्रीटमेंट क्या है। तो रीजंस पे बात करते हैं। रीजंस जो हार्मलेस है, जैसे स्किन स्ट्रेचिंग हो रही है स्किन की, हमारा साइज बढ़ रहा है, वजन बढ़ रहा है प्रेगनेंसी में, तो स्ट्रेचिंग की वजह से पेन हो सकता, इचिंग हो सकती है। डिहाइड्रेशन, ड्राइनेस है स्किन की, देन इचिंग हो सकती है। हार्मोनल चेंजेस होते हैं प्रेगनेंसी में जो इचिंग करा सकते हैं। अगर हम सेंसिटिव है हमारी स्किन तो इचिंग हो सकती है, बट अगर एलर्जी हो रही है किसी भी चीज से, कोई मेडिकेशन लिया है नया, आ, कोई कुछ अप्लाई किया है, ऑयल, क्रीम, या कुछ खाने पीने से भी एलर्जी हो सकती है, वो हार्मफुल हो सकती है। एंड जिस कॉज के लिए हम ये वीडियो सीरीज की बात कर रहे हैं वो है प्रेगनेंसी में कोलेस्टेसिस। कोलेस्टेसिस मतलब, कोले मतलब बाइल, जो एक डाइजेस्टिव जूस है हमारी बॉडी में लिवर से सिक्रीट होता है, और स्टैसिस मतलब रुक जाना। अगर वो बॉडी में इकट्ठा होने लगता है किसी वजह से तो उसको कोलेस्टेसिस कहते हैं। और अगर प्रेगनेंसी में हो रहा है तो Gestational cholestasis या cholestasis in pregnancy कहते हैं। तो डिफ्रेंशिएट कैसे करें? अगर किसी चीज से एलर्जी है तो ठीक है, आपने कुछ नया शुरू किया होगा तो उसको स्टॉप करके आप देखेंगे आपकी एलर्जिक का इचिंग जो है वो खत्म हो जाएगी, तो परफेक्ट है। अगर कोलेस्टेसिस कैसे पता करें? हमें इचिंग पाम एंड सोल पे ज्यादा हो रही है, पैरों के तलवे पे और हाथ की हथेलियों पे इचिंग ज्यादा हो रही है, और रात के समय इचिंग बढ़ जा रही है। कोई भी इचिंग हो हमें महसूस ज्यादा रात में हो सकती है, हम आ, किसी काम में बिजी नहीं होते, हम महसूस ज्यादा अच्छे से करते हैं, लेकिन कोलेस्टेसिस की इचिंग को स्पेशली कहा जाता है रात के समय बढ़ रही है, बढ़ जाती है। आ, समय के साथ वैसे तो आप पहले मिल लोगे अपने गायनेकोलॉजिस्ट से, लेकिन अगर डिले होता है तो यूरिन का कलर थोड़ा येलोइश होने लगता है, आंखों आंखों का कलर थोड़ा येलोइश होने लगता है, स्टूल जो नेचुरल उसका येलो कलर होता है वो टुवर्ड्स वाइटिश जाने लगता है, ग्रे कलर या मिट्टी के कलर का स्टूल दिखता है। तो ये कोलेस्टेसिस ऑफ प्रेगनेंसी हो सकती है। जरूर अपने गायनेकोलॉजिस्ट से आप मिलेंगे, वो चेक करेंगे एंड कुछ टेस्ट कराएंगे, जैसे लिवर एंजाइम्स, अगर S G O T, S G P T बढ़ा हुआ है, बाइल एसिड्स बढ़े हुए हैं, एल्कलाइन फॉस्फेटेज ढाई सौ से ज्यादा है, तो वो कोलेस्टेसिस ऑफ प्रेगनेंसी हो सकती है। और इसके क्या कंसर्न मदर और बेबी को हो सकते हैं उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। इंसिडेंस बढ़ता जा रहा है कोलेस्टेसिस ऑफ प्रेगनेंसी। पहले वन टू परसेंट नजर आती थी इंडिया में, जो मेडिकल कॉलेज में मैं पेशेंट्स देखती थी वो भी हार्मलेस इचिंग ज्यादा होती थी कंपैरेटिवली। आजकल हर ऑलमोस्ट ट्वेंटी पेशेंट्स, प्रेग्नेंट पेशेंट्स में एक या दो को इचिंग नजर आती है और टेस्ट कराने पे पता चलता है कि वो हार्मफुल है, मींस कोलेस्टेसिस ऑफ प्रेगनेंसी है। तो कैसे इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं, आ, इस सब पे बात करेंगे नेक्स्ट आने वाली कुछ वीडियोस में। Thank you.